क्या बिजली विभाग की कार्यप्रणाली से आप असंतुष्ट हैं? क्या बिजली विभाग के द्वारा आपसे मनमानी बिल का मीटर वसूला जाता है? क्या बिजली विभाग को अगर आप दिए गए सरकारी नंबरों पर फ़ोन करते हैं तो आपको सम्मानजनक, संतोषजनक जवाब मिलता है या नहीं? नमस्कार, मेरा नाम है अभिषेक तिवारी, आप देख रहे हैं Bole Bharat. दरअसल एक बिजली विभाग को लेकर के बिहार में सर्वे किया गया है और सर्वे रिपोर्ट अब हमारे सामने है। सर्वे रिपोर्ट में चार प्रकार के सवाल पूछे गए थे। अब देखिए सवाल क्या थे। दरअसल सर्वे रिपोर्ट में जो सवाल पूछा गया था उसमें सबसे महत्वपूर्ण सवाल यह था, यह था कि क्या आप बिहार के बिजली विभाग की हेल्पलाइन नंबर 1912 से संतुष्ट हैं? क्या स्मार्ट मीटर लगाने के बाद से आपका बिजली का बिल ज़्यादा आने लगा है? क्या स्मार्ट मीटर के साथ आपके मीटर का एमआरटीसी यानी मीटर रीडिंग टेस्ट सर्टिफिकेट दिया गया है? क्या आपको पता है कि अन्य राज्य के मुकाबले बिहार राज्य में बिजली की दरें ज़्यादा है? इन तमाम सवालों के अवलोकन में जो सर्वे रिपोर्ट सामने आई है उसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। आपको हम बताएंगे कि इन तमाम सवालों के जवाब में लोगों ने क्या प्रतिक्रियाएं दी है। आपको बता दें कि बिहार सामाजिक अंक अंकेक्षण के सदस्य के द्वारा एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है और यही वो टीम है जो बिहार के अलग-अलग हिस्सों में जाकर के सर्वे रिपोर्ट लेकर सामने आई है। सामाजिक अंकेक्षण रिपोर्ट जारी कर उसमें बताया गया है कि टीम के द्वारा कराए गए सर्वेक्षण में स्मार्ट मीटर को एक सिरे से खारिज कर दिया गया है। उल्लेखनीय है कि बिहार में स्मार्ट मीटर एवं बिजली से संबंधित परेशानियों को जानने के लिए 15 जनवरी 2022 से बिहार के सामाजिक अंकेक्षण की विशेष टीम ने एक सर्वे किया। आइडिजेनिक्स डिजिटल मार्केटिंग के द्वारा यह सर्वे करवाया गया। पटना के सहयोग से जनता से राय शुमारी की गई। सोशल मीडिया के माध्यम से भी उनकी राय ली गई। इस संबंध में बिहार सोशल ऑडिट की टीम ने कुछ प्रश्न भी रखे गए हैं, रखे थे जो हम आपको आ, पहले ही बता चुके हैं। प्रश्न एक बार फिर से हम अगर दोहरा दें तो प्रश्न चार प्रकार के प्रश्न रखे गए थे, जिसमें स्पष्ट है कि क्या आप बिहार के बिजली विभाग की हेल्पलाइन नंबर 1912 यानी 1912 से संतुष्ट हैं? क्या स्मार्ट मीटर लगाने के बाद से आपका बिजली का बिल ज़्यादा आने लगा है? क्या स्मार्ट मीटर के साथ आपके मीटर की एमआरटीसी रिपोर्ट यानी मीटर रीडिंग टेस्ट सर्टिफिकेट आपको दिया गया था? क्या आपको पता है कि अन्य राज्यों के मुकाबले बिहार राज्य का बिजली विभाग आपसे बिजली का दर ज़्यादा वसूल रहा है?
और जो अब रिपोर्ट आई है वो आपको बता देते हैं। बिहार सामाजिक अंकेक्षण टीम के आंकड़े के मुताबिक चौंसठ हजार लोगों ने इसमें हिस्सा लिया, जिसमें छप्पन हजार बिजली उपभोक्ताओं ने बिजली विभाग के हेल्पलाइन नंबर एक नौ एक दो से असंतुष्ट बताए। वहीं तैंतीस प्रतिशत लोगों का कहना है कि उन्नीस बारह पर कोई जवाब नहीं मिलता है। ग्यारह प्रतिशत लोगों का कहना है कि वो हेल्पलाइन नंबर से संतुष्ट हैं। अंकेक्षण के अगले सवाल की बात करें तो सैंतालीस प्रतिशत लोगों ने दावा किया है कि स्मार्ट मीटर लगने के बाद बिजली के बिल में तीस प्रतिशत तक की बढ़ोतरी हो गई है। अट्ठाईस प्रतिशत लोगों ने बीस से तीस प्रतिशत की बढ़ोतरी की बात बताई है, जबकि उन्नीस प्रतिशत लोगों ने दस से बीस प्रतिशत तक की बढ़ोतरी की बात बताई है। मात्र छह प्रतिशत ही लोग हैं जो बिहार में इस स्मार्ट मीटर से संतुष्ट हैं। और अगले सवाल में अगर क्या स्मार्ट मीटर के साथ आपके मीटर का एमआरटीसी रिपोर्ट दिया गया था, इसके जवाब में अंकेक्षण के जो अगला सवाल है प्रमुखता से सामने आई है। इसमें छियासी प्रतिशत लोगों ने बताया है कि मीटर रीडिंग टेस्ट सर्टिफिकेट उन्हें दिया ही नहीं गया था, जबकि ग्यारह प्रतिशत उपभोक्ता का कहना है कि इसके बारे में वो जानते थे लेकिन सर्टिफिकेट प्रीपेड मीटर का उन्हें नहीं दिया गया। छियासी प्रतिशत जो ऐसे लोग हैं उन्हें पता ही नहीं था कि इस प्रकार का सर्टिफिकेट भी दिया जाना था। तीन प्रतिशत महज लोग ऐसे हैं जिन्हें सर्टिफिकेट भी दिया गया है। क्या आपको भी पता है कि जो स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगाया जाता है उसमें एक सर्टिफिकेट यानी मीटर रीडिंग टेस्ट सर्टिफिकेट भी आपको दिया जाता है कि आपका मीटर किस तरीके से कार्य करेगा। उसके बाद अगला सवाल था कि क्या आपको पता है कि आपके अन्य राज्य के मुकाबले आपका बिजली विभाग आपसे ज़्यादा बिजली का दर वसूल रहा है। इस रिपोर्ट के अनुसार अगर बात करें तो पचासी प्रतिशत बिहार की जनता यह जानती है कि बिहार में बिजली का जो दर है बाकी राज्यों से महंगा है। पंद्रह प्रतिशत लोग इस बात की जानकारी नहीं रखते हैं। वहीं बात अगर रेटिंग की करें तो सर्वेक्षण में शामिल इकहत्तर प्रतिशत लोगों ने बिहार के बिजली बिहार के बिजली विभाग को बुरा बताया है। एक पॉइंट की रेटिंग दी है। पंद्रह दशमलव एक प्रतिशत जो लोग हैं वो दो पॉइंट की रेटिंग दे, दे रहे हैं बिहार के बिजली विभाग को। वहीं आठ दशमलव चार प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिन्होंने तीन पॉइंट की रेटिंग दी है। दो प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिन्होंने चार पॉइंट की रेटिंग दी है और तीन दशमलव चार प्रतिशत महज लोग ऐसे हैं उपभोक्ता बिहार बिजली विभाग के जिन्होंने बिहार के बिजली विभाग को बहुत अच्छा बताते हुए पाँच रेटिंग दिए हैं, यानी फुल में से फुल मार्क्स दिया है। अब बिहार सोशल ऑडिट टीम के सदस्य बबलू प्रकाश ने बताया है कि बिहार की जनता बिजली की व्यवस्था से नाराज है। ये बात इस सर्वे रिपोर्ट में साफ-साफ देखा जा सकता है। स्मार्ट प्रीपेड मीटर बिजली कंपनी के लिए वरदान साबित हो गई है, वहीं उपभोक्ताओं के लिए अभिशाप बनने लगी है। स्मार्ट प्रीपेड मीटर लगने के बाद अपना बिजली का बढ़ा हुआ बिल बता, जो बढ़ा हुआ बिल, बिल है उससे जनता काफ़ी परेशान नजर आ रही है। उपभोक्ता यह भी आरोप लगा रहे हैं कि प्रीपेड स्मार्ट मीटर एमआरटी द्वारा सर्टिफिकेट भी उन्हें नहीं दिया गया है, यहां तक कि उन्हें इस बारे में जानकारी भी नहीं पहुंचाई गई है। आपको बता दें कि डॉक्टर पंकज गुप्ता ने कहा है कि बिहार पहले से ही अन्य विकसित राज्यों से ज़्यादा बिजली दर का भार झेल रहा है। वहीं दूसरी तरफ स्मार्ट मीटर लगाकर सरकार लोगों की और परेशानी को बढ़ाने का काम कर रही है। आगे उन्होंने कहा है कि देश के अन्य विकसित प्रदेश उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, गोवा, तमिलनाडु तथा गुजरात में बिजली न्यूनतम एक दशमलव पाँच जीरो यानी लगभग डेढ़ रुपये से अधिक छः दशमलव दो जीरो यानी छः रुपया बीस पैसा की दर से मिल रही है। वहीं बिहार में बिजली का दर छः दशमलव जीरो पाँच यानी छः रुपये पाँच पैसे से सात रुपये सत्तर पैसे तक मिल रही है। ये बिजली विभाग के सर्वे, ये बिजली विभाग को लेकर एक सर्वे रिपोर्ट कराया गया था और उसी रिपोर्ट में यह निकलकर सामने आया है। बिहार में बिजली को लेकर सर्वे सैंतालीस प्रतिशत लोगों ने कहा कि स्मार्ट मीटर लगने के बाद तीस प्रतिशत बढ़ गया है बिजली का बिल। वहीं सामाजिक अंकेक्षण रिपोर्ट में इकहत्तर प्रतिशत लोगों ने बिहार के बिजली विभाग को बुरा बताया है। बिहार सामाजिक अंकेक्षण के सदस्यों के द्वारा यह सर्वे रिपोर्ट किया गया है और उसके तहत हम यह खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। अगर आप बिहार से यह खबर देख रहे हैं, अगर आप बिहार के रहने वाले हैं, बिहार की जनता हैं, तो आप अपने सरकार, आप अपने जनप्रतिनिधियों से सवाल पूछिए कि आपके आपके राज्य में बिजली के विभाग, बिजली विभाग किस तरीके से कार्य कर रहा है कि उससे जनता संतुष्ट नहीं है और बिजली के दरों में इतना इजाफा क्यों किया गया है। बिजली के दरों में इजाफा करके एक अलग से बिजली विभाग के द्वारा जनता पर और महंगाई का बोझ क्यों डाला जा रहा है। सबसे बड़ा सवाल आपसे कि क्या आपको भी लगता है कि आपसे आपका बिजली विभाग बिजली का दर ज़्यादा वसूलता है, या फिर आपके घरों में जब से स्मार्ट मीटर लगा दिए गए हैं तब से आपके घरों का बिजली का जो दर है वो पहले की अपेक्षा अधिक हो गया है? अगर अधिक हो गया है तो कितना? हमारे कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट कीजिए और हमें बताइए कि आपके ज़िले में, आपके गांव मोहल्लों में, आपके कस्बों में क्या है इसकी रिपोर्ट। फिलहाल आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।